हेलो एवरिवान वेलकम टू माई चैनल मैं सुख जीत आपका सवागत करती हूँ गाईस आज की बीडियो किचन बिंडो कलीन की हम चिप चिपी जे खिड़की को जाली को कैसे साफ कर सकते हैं मेंटो में बिना किसी लिक्विड के तो बहुत ही आसान तरीके से जे साफ हो जात Press करते हैं तो जे दर देखो इससे हम करेंगे कलीन बिना किसी कैमीकल लिकवर्ट से जा किसी बुर्ष की सहथा से or बस इस इस क्पूच से हम करेंगे जे स्टील को बरतन माजने में कामा आती है तो इससे ना खिड़की बहुत अच्ची ट्लीन होती है तो जे देखिये कितन इसका जितनी भी डिस्ट ठी वो ऐसे असानी से निकल जाती है इससे। मैं जब भी खिरकी साफ करती हूँ तो इससे एक करती हूँ। जितना कलीन इसके साथ होता है तो इसक क्योंकि अक्सर हमारी जो किचन की बिंडो है वो चिपचिपी सी हो जाती है क्योंकि गैंसर जहां पर रखा होता है तो जब भी हम खाना बनाते हैं तो ज़्यादा हाम इसे ही पहुंचता है तो जे देखिए बहुत ही असानी से मैंने बिंडो कलीन की है बिना पानी के बिना ब और बहुत अच्छे से क्लीन हो जाती है जे क्योंकि जहां पर ही सारा जितनी भी धूल मिटी होती है तो इस खिड़की में ही लगती है तो इसलिए इसे स्टील कुछ के साथ साफ करना बहुत जरूरी है तो जे देखिए जे काफी हद तक साफ हो गई है तो बहुत ही ईजी तरीका है बिंडो किचन किचन बिंडो को क्लीन करना तो जे देखिए जे सारे ही हो जो तेल के दाग है तो सारे उतार दूंगी में तो जे देखिए कितनी इसमें डस्ट निकली है तो बहुत ही ईजी तरीक तो चाहे आप भी ऐसे कर सकते हैं जो बुर्श के साथ करकर ठक चुके हैं तो एक बार इस स्टील कूछ से भी जरूर ट्राइ करके देखे तो जे देखो कितना निकला है इसमें तो अच्छी तरह से मैं साफ कर दूँगी तो जे आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्ल इस स्टील कूछ न इतने काम की है जतने हमारे बरतन अलगे निकारती है उतना ही यह हमारी बिंडो को भी साफ कर देती है तो बस इसे जाले इसे मैं साफ कर दूँगी फिर फाइनल लुक दखाते हैं कि यह इतनी साफ हो गई है तो जे देखिए गाइस जे देखिए सारी डस्ट निकल गई है तो जे जो स्टील कूच है बहुत काम की है तो हमारी किचन बिंडो जो है वो कलीन हो चुकी है बहुत ही एजी तरीके से बहुत ही एसान तरीके से तो जे देखिए दोनों ही जाली से जे इतना निकला है तो हमारी स्टील कूछ इतनी सी रह गई है वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शे जरूर करिएगा